नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में और दोस्तों आज की इस वीडियो में आयूरवेद की एक और महत्वपूर्ण ओसदी की जानकारी लेकर हम एक बार फिर हाजी रहें दोस्तों हमारे इस चैनल को ज़्यादा ज़्यादा लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें क्योंकि इस चैनल में आपको स्वास से जुड़ी होई हर उस ओसदी की जानकारी हम कराते रहते हैं जो आपके लिए जानना काफी जरूरी होती है और उप्योगी होती है तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में शुरू करते हैं अपने टोपिक को आज हम आपको बताने वाले हैं आयूरवेट की चमतकारी ओजदी बिच्च्यू बुट्टी की जानकारी को आपको बताने वाले हैं कि ये क्या होती है और कितनी फाइदेमन ये हमारे स्वास के लिए हो सकती है दोस्तों बिच्च्यू बुट्टी यानि की नेटल्स लीफ के फाइदों से बहुत से लोग अंजान होते हैं ये एक तरे की कंटिली जाड़ी है जिसको छूने से जलन वर जंजनाट होने लगती है इसकी पत्तियों को छूने से बिच्च्यू जैसा डंक लगने लगता है ये ही वज़े है कि इसे बिच्च्यू बुट्टी के नाम से जाना जाता है वेसे इसे बिचुवा पत्ती भी कहते हैं और इसका विग्यारिक नाम उर्टी का डियो का है बिचु बुटी कई ओस्दिय गुणों से भरपूर होने के कारण आपके लिए स्वास्त वर्दक भी है आम तोर पर यह सडक के किनारों, जंगलों वन नदी नालों के आसपास नमी वाली जगे पर पाई जाती है पोशक तत्वों से भरपूर, बिच्चु बुटी आपके लिवर, किड्नी और हर्दे स्वास्ति के लिए बहुती ज़्यादा फाइदेमन जड़ी बुटी मानी जाती है दोस्तो बात करते हैं यह किस-किस प्रकार आपके लिए फाइदेमन हो सकती है दोस्तो टाइप 2 डाइबिटी में ओटी का डियो का लीफ यानि की बिच्चु बुटी आपके लिए भेथ फाइदेमने डाइबिटी इसका इलाज करने के लिए बिच्चु बुटी का काफी पुराने समय से इस्तिमाल किया जा रहा है क्योंकि इसमें एंटी हाइपर गलाइसेमिक एजेंट होते हैं इसके लावा यह महिलाओं में अनियमित पिरियड वो जरुष से ज़्यादा रक्त प्रवा होने के समस्या और दर्द में राहत देने में मददगार होती है इसके लावा दोस्तो बिच्छू बुटी आपके बालों को स्वस्त और मजबुद बनाने के साथ आपकी तोचा समंदित समस्याओं को भी दूर कर सकती है तोचा सम्मंदित, एकजीमा रोग में भी इसका काफी फायदे मन्द है इसके अलावा यह आपके बालों के जढने की समस्या को भी कम कर देती है दोस्तों बिच्चू बुटी से आप पेट के स्वास्त को भी सही रख सकते हैं यह आपके पाचन किरिया को सही रूप से कारी करने में मददगार होती है इसके अलावा बिच्चू बुटी गलत खान पान के कानन होने वाली ऐसे डिटी की समस्या को भी दूर करती है जो कई बार गंबेर रूप ले सकती है बिच्चू बुटी में मौजूर एंटी अलसर गुण अलसर की समस्या में मददगार होते हैं इतना ही नहीं पेट में दर्द की समस्या से राह दिलाने में भी बिच्चू बुटी वरदान साबित होती है इसके लवा दूस्तों आजकल high blood pressure की समस्या एक आम समस्या है ऐसे में डोक्टर की सला के साथ आप बिच्चू बूटी का इस्तमाल कर सकते हैं या आपको आसानी से online भी उपलब दो जाएगी बिच्चू बूटी में मौझूद anti-hypercentive gun ब्लड pressure को कम करने में काफी मददगार होते हैं जिससे high blood pressure की समस्या को कम किया जा सकता है लेकिन ध्यान रखी कि जिने low blood pressure की समस्या है वह लोग इसका सेवन ना करें इसके लवा आप किपनी स्वास्त को दूरुस रखने के लिए भी ये काफी मददगार होती है दोस्तों चोट लगने पर घाव बढ़ने के लिए बिच्चू बुटी को आयूरवेदिक ओजदी के रूप में इस्तमाल किया जाता है इसमें hydro-alcoholic extract घाव को बढ़ने में मददगार होते हैं और इसमें मोजूर anti-inflammatory वर antibacterial घाव को भढ़ने के लिए लाबकारी साबित होते हैं इतना ही नई बिच्चू बुटी घाव में जलन, दर्द वर खून को रोकने में भी काफी मददगार होती है दोस्तों बिच्चू बुटी कंटीली होती है इसलिए आप इसकी पत्तियों को दस्ताने या कपड़े की मदद से चुने आप इसे सलाथ के रूप में खा सकते हैं इसके लाबा आप इसकी पत्तियों को अच्छी तरह से धोकर नमक वाले पानी में उबाल ले और फिर इसे सलात के रूप में इसका सेवन कर सकते हैं इसके लबा डोक्टर की सला से बिचू बूटी के कैपسुल भी लिए जा सकते हैं आप बिचू बूटी का खाने में उप्योग के साथ इसकी चाई बना कर भी सेवन कर सकते है तो दोस्तों ये थे आयूर्वेट की एक चमतगारी ओश्दी बिच्छू बूटी की संपोर्ने जानकारी आप लोगों के लिए उमिद करना आपको मेरी ये वीडियो और जानकारी पसंद आई होगी अगर वीडियो और जानकारी अच्छे लगती है इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जड़ दमाए धन्यवाद दोस्तों